आप सुन रहे हैं urdu का पहला novel MiratUl-Uroos, तहरीर Deputy Nazir Ahmad। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल का आइकन दबाना ना भूलिएगा। शुक्रिया।
बाब बारहवां। Asghari ने घर की मामा अज़मत की चोरी पकड़ी, वो लगी उससे दुश्मनी करने। सास बहुओं की लड़ाई भी कुछ मामूली बात है। Asghari यूं लड़ने के काबिल ना थी तो उसका हुनर बाइस फिसाद हुआ। मामा अज़मत उस घर में ऐसी दखील कार थी कि कुल कामों का मदार एक उस मामा पर था। सौदा सलफ, कपड़ा, गर्ज जो कुछ बाजार से आता सब मामा अज़मत के हाथों आता। जेवर तक अज़मत बनवा कर लाती। जिस चीज़ की ज़रूरत होती तो मामा अज़मत की मार्फत ली जाती। गर्ज ये कि मामा अज़मत मर्दों की तरह इस घर की मुंतज़िम थी। जब से Asghari ने खाने में दखल दिया तो मामा अज़मत का गबन ज़ाहिर होने लगा। एक दिन पसंदों के कबाब पक रहे थे और Asghari बावर्ची खाने में बैठी हुई मामा अज़मत को बताती जाती थी। जब गोश्त पिस कर तैयार हुआ और दही मसाले मिलने का वक्त आया, Asghari ने मामा से कहा, दही मुझको चखा लो, खट्टा और बासी होगा तो कबाब बिगड़ जाएंगे। मामा ने दही का दूना निकालकर Asghari के हाथ में दिया। Asghari ने चखा तो खट्टा चूना, कई दिन का बासी, नीला नीला पानी अलग और दही की फुटकियां फुटकियां अलग। Asghari ने कहा, एहे कैसा बुरा दही है, ये तो हरगिज़ कबाबों में डालने के लायक नहीं। मामा जल्द जाओ और टके का अच्छा ताज़ा मीठा दही देख कर लाओ। मामा ने कहा, उई बीवी, सेर भर गोश्त के कबाबों में टके का दही, ऊंट के मुंह में जीरा क्या होगा? ये दही जो तुमने नापसंद किया एक आने का है। Asghari को ये सुनकर हैरत हुई और बोली कि हमारे घर तो आए दिन कबाब पकते रहा करते हैं, हमेशा सेर भर गोश्त में डेढ़ पैसे का दही पड़ता था। इस हिसाब से तो टके का मैंने ज़्यादा समझकर मंगवाया कि कबाब खूब नर्म और सुर्ख हों। मामा ने कहा, बीवी तुम अपने मोहल्ले का हिसाब किताब रहने दो, भला कहाँ चांदनी चौक और कहाँ तुर्कमान दरवाज़ा। जो चीज़ चांदनी चौक में पैसे की है वो यहाँ एक आने की भी नहीं मिलती। ये खाक मिला मोहल्ला तो उजड़ी नगरी सूना देश है। यहाँ हर चीज़ का तोड़ा है, हर शय का कहत रहता है। चूँकि खाने में देर होती थी, Asghari ये सुनकर चुप हो रही और मामा से कहा, खैर जितने का मिलता हो जल्द लाओ। लेकिन Asghari ऐसी भोली ना थी कि मामा की बात को तस्लीम कर लेती। अपने दिल में कहने लगी, ज़रूर दाल में काला है।
दमड़ी छदाम फ़र्क हो तो मजायका नहीं। ये गज़ब के एक शहर के दो मोहल्लों में दुगने चौगने का फ़र्क। उस वक्त से Asghari भी ताक में हुई। अगले दिन मामा पान लाई थी। Asghari ने देखकर कहा कि मामा तुम बिल्कुल हरे पत्ते उठा लाती हो, इनमें ना तो कुछ लज्जत है ना कुछ मज़ा होता है। अब तो जाड़े की आमद है, करारे पक्के पान ढूंढ कर लाया करो। मामा ने कहा कि पक्के पक्के पान तो पैसे के दो आते हैं और यहाँ अल्लाह रखे आधी ढोली रोज़ का खर्च है। इस ख्याल से मैं नए पान लाती हूँ। इतने में Asghari के घर से उसकी अपनी मामा किफ़ायतुन्निसा खैर सलाह की खबर को आ निकली। पानों का तस्करा तो दरपेश था ही। Asghari ने अपनी मामा से पूछा, क्यों भी किफ़ायतुन्निसा तुमको आजकल कैसे पान मिलते हैं? किफ़ायत ने कहा, बीवी पैसे के बारह। Asghari ने संदूकचा खोल दो पैसे किफ़ायतुन्निसा के हाथ में दिए और कहा, इसी मोहल्ले की पनवाड़ी से पान ले आओ। किफ़ायतुन्निसा बड़े बड़े करारे दिलदार तीस पान ले आई। Asghari ने कहा, चांदनी चौक की निस्बत भी पैसे पीछे तीन पान ज्यादा मिले। किफ़ायतुन्निसा ने कहा, बीवी ये मोहल्ला शहर का फाटक है, जो चीज़ शहर में आती है इसी दरवाजे से आती है। गोश्त, अनाज, पान ये चीज़ें इस मोहल्ले में सस्ती मिलती हैं। अलबत्ता हरी तरकारी सब्जी मंडी से सीधी काबली दरवाजे से होकर शहर में जाती है, वो किसी कदर महंगी मिलती होगी। पुराने पान तीस मिले, नए लेती तो चालीस मिलते। Asghari ने कहा, ये मुराद मामा अज़मत तो हर चीज़ में यूं ही आग लगाती है। किफ़ायतुन्निसा तुम दो चार दिन यहाँ रहो, मैं अम्मा से कहला भेजूंगी, वहाँ का काम दो चार दिन के लिए हर कोई देखभाल लेगा। किफ़ायतुन्निसा ने कहा, बीवी मैं हाजिर हूँ, खुदा ना करे क्या यहाँ वहाँ दो घर हैं। गर्ज चार दिन किफ़ायतुन्निसा के हाथों हर तरह का सौदा बाजार से आया और हर चीज़ में मामा अज़मत का गबन साबित हुआ। लेकिन ये सब बातें इस पर हुईं कि Asghari की सास को खबर तक न हुई। Asghari ने जाना किफ़ायतुन्निसा ने या मामा अज़मत ने, इस वास्ते कि Asghari बहुत मुरव्वत और लिहाज की औरत थी। उसने समझा कि इस बुढ़िया मामा अज़मत को बदनाम और रुसवा करने से क्या फ़ायदा। रात के वक्त खाने से फारिग होकर कोठे पर Asghari पान खा रही थी। किफ़ायतुन्निसा भी पास बैठी थी। इतने में मामा अज़मत आई। किफ़ायत ने कहा, क्यों बुआ अज़मत, क्या माजरा है? चोरी कौन नौकर नहीं करता। देखो ये घर वाली मौजूद हैं, सात बरस तक बराबर उनकी खिदमत की। कई कई बरस से घर का कारोबार सब ये उठाए हुए थीं। अल्लाह रखे अमीर घर और अमीरी खर्च, हजारों रुपए का सौदा इन्हीं के हाथों से आया। हक़ दस्तूरी ये क्यों कर कहें नहीं लिया।
इतना लेना तो हम नौकरों का धर्म है। खुदा बख्शे चाहे मारे, लेकिन इससे ज़्यादा हज़म नहीं हो सकता। आगे बढ़कर नमक हरामी में दाखिल है। अजमत ने कहा, बुआ मेरा हाल कौन नहीं जानता, अब मेरी बला छुपाए, मैं तो चुराती और लूटती हूँ, लेकिन ना आज से बल्कि सदा से मेरा यही काम है। ज़रा मेरी हालत पर भी नज़र करो कि इस घर में किस बला का काम है। अंदर बाहर मैं अकेली आदमी, चार नौकरों का काम मेरे अकेले दम पर पड़ता है। फिर बुआ बेमतलब तो कोई अपनी हड्डियां यूं नहीं पेलता। बीवी के मर्तबे मुझको मौकूफ़ भी कर चुकी हैं, फिर आखिर मुझ ही को बुलवाया। समझ का फेर है, कोई यूं समझा कोई यूं समझा। चार आदमी के बदले मैं अकेली हूँ, चार की तनख्वाह भी मुझ अकेली को मिलनी चाहिए। इस मामा अजमत की हकीकत इस तरह पर है कि ये औरत 25 बरस से इस घर में थी और हमेशा लूटने पर उतारू। Asghari ने जो हिसाब किताब में रोक टोक शुरू की तो मामा अजमत Asghari की जानी दुश्मन हो गई और अपने बचाव के लिए बदला लेने की नज़र से तदबीरें सोचने लगी और इस फिक्र में हुई कि मोहम्मद कामिल और उसकी माँ से Asghari को बुरा बनाए। Asghari को इसकी मुतलक खबर ना थी, बल्कि Asghari ने जब देखा कि मामा घर की मुख्तार कुल है, ना अपनी आदत से बाज आएगी ना निकलेगी, तो अपने जी में कहा कि फिर नाहक की झकझक से क्या फ़ायदा, मैं मुफ्त में मामा से क्यों बुरी बनूं। बावर्ची खाने का जाना और खाने में दखल देना बिल्कुल मौकूफ़ किया। घर वालों को Asghari के हाथ की चाट लग गई थी, पहले ही वक्त से मुंह बनाने लगे। कोई कहता ए हे गोश्त मुंह में कचर कचर होता है, कोई कहता दाल में नमक जहर हो गया है, जुबान पर नहीं रखी जाती। लेकिन Asghari से कौन कह सकता था कि तुम खाना पकवाओ। मजबूरन जैसा बुरा भला मामा अजमत पक्का रेंध कर रख देती, खाना ही पड़ता था।
अगला बाब सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को क्लिक कीजिए। शुक्रिया।